नमस्कार, घरेलू उप्चार में आपका स्वागत है, मित्रों कहीं भी रहें, खुशाहाल रहें और अपने स्वास्त के उपर पूरा-पूरा ध्यान दूएं। मित्रों, आज एक छोटा सा जबरजस्त तोटका परियोग दे रहा हूं। तो मित्रों, जीन बैक्तियों का मंगलगरा और सनीगरा मजबूत होंगें। उन बैक्तियों को किसी भी परकार का बधायें नहीं उत्पन होती है, कोई परसानी नहीं आती है, और घर में जोरदार धन ब्रिधी होती है। मित्रों, यह गराह ऐसे चीज हैं कि जीन बैक्तियों का गराह खराब हो गए, उन बैक्तियों को धीरे-धीरे कंगाल बना देता है। और यह गराह अपने अनकूल नहीं हो पाते, और जो बैक्तियों का गराह उनके अनकूल हैं, उनका धन संपती देखिए। दीन-दुगुनी, राच-चवगुनी धन-ब्रिधी होता है। तो मित्रों, आज यह एक छोटा सा हम तोड़का परियोग दे रहा हूं, जिसके करने से यह दोनों गराह आपके अनकूल हो गएं। किसी भी कार्य में आपका बाधाय नहीं आएगी, जीमन में कोई परसानी नहीं होगी, और घर में जोरदार धन का ब्रिधी होगा। और जो सोचेंगें, जो चाहेंगें, वही होगा। कोई कोई कार ऐसा भी आप कर सकते हैं जो की अपने दीवन में सोचा भी नहीं होगा तो मित्रों चलिए पहले आपको दो धागे लेना होगा दो प्रकार के आपको धागा लेना होगा दोस्तों एक लाल रंग का और दूसरा काले रंग का तो यह दो धागा आपको लेना होगा अब लेकर के अपने अंगुली में बाधना है तो मित्रों यह धागा अपने पैर के अंगुली में बाधना है अगर पूरुस हैं तो अपने दाहिने पैर के अंगुली में बाधना है अगर इस्तिरी हैं तो अपने बाएं पैर के अंगुली में बाधना है तो कैसे बाधना है चलिए हम दिखाता हूँ यह है उठा यह है पहली अंगुली तो मंगलवार के दिन इसमें लाल धागा बांध है और ये दूसरी हो गई इसमें जो है सनिवार के दिन काला धागा को बांध है इसमें काला इसमें लाल ये मंगल के दिन और ये सनी के दिन आप तो देख करके समझ गए होगे तो अब आपको मंगलवार के दिन लाल रंग के धागे अपने पैर के अंगुठे के बगल में पहली अंगुली में बाधना है इससे मंगलगरा काफी मजबूत होते हैं और सारी परसानिया दूर होती है और घर में धन आगमन होता है अब काले धागे को सनिवार के दिन काले रंग के धागे को अपने दाहिने पैर के अंगुठे से तीसरा अंगुली में काले धागे को बाधना है तो इस काले धागे से सनी गराह मजबूत होते हैं जो कि आप जानते हैं कि सनी गराह कितना खत्रनाक हैं जिनके उपर इनका दिरिष्टी खराब हो गया वह दिन पर दिन कंगाल बना देता है तो इस जो है काले धागे से सनी गराह मजबूत होते हैं आपके अनकुल बने रहते हैं और मित्रों इस परयोग को आप अपने मनो कामना के हिसाब से कर सकते हैं कि आपको धन संपती के लिए धागा बाधना है कि बेरोजगारी के लिए बाधना है कि नोकरी के लिए बाधना है यानि आप सभी मनो कामना इससे पूरा कर सकते हैं खूल कर गिर जाता है जब आपकी मनो कामना पुत्ती हो जाएगी तो इस धागे को उठा कर किसी पानी में परवाहित कर दें तो मित्रों अगर बिना मनो कामना कहे हुए इस परियोग को करते हैं तो आपकी धन संपती की बिधी होगी अगर किसी मनो कामना के द्वारा करते हैं तो आपकी मनो कामना पुत्ती होगी अगर जब धागे तूटके गिर जाते हैं तो फिर इसी बिधी बिधान से और कोई मनो कामना लेकर आप इसे कर सकते हैं लेकिन ध्यान रहे है मित्रों मंगलवार के दिन जो धागा बाधेंगे वह लाल रंकी होगी और जो सनी गरह के लिए सनीवार के दिन बाधेंगे वह काले रंका होगा तो अंठा से पैर के अंठा से पहली अंगली में लाल धागा अंठा से तीसरी अंगली काले धागा सनी का है तो मित्रों यह जबर जश्ट प्रयोग है आप इसे करें विश्वास के साथ आपको भरपूर लाह मिलेगा और सारी इच्छाएं पुरूई होगी सारी मनो कामनाएं पुरूई होगी चाहें आप जिस कार्ज के लिए भी करेंगे वह पूर्ती होगा तो मित्रों इस विडियो में इतना ही और हमें दीजिये इजाजात नमस्कार